पहला पतरस पहला अध्याय एक से लेकर बारह तक हम वचनों को पढ़ेंगे। पतरस की ओर से जो यीशु मसीह का प्रेरित है, उन परदेशियों के नाम जो पुन्तुस, गलातिया, कप्पदुकिया, आसिया और बिथुनिया में तितर बितर होकर रहते हैं और परमेश्वर पिता के भविष्य ज्ञान के अनुसार आत्मा के पवित्र करने के द्वारा आज्ञा मानने और यीशु मसीह के लहू के छिड़के जाने के लिए चुने गए हैं। तुम्हें अनुग्रह और शांति बहुतायत से मिलती रहे। हमारे प्रभु यीशु मसीह के परमेश्वर और पिता का धन्यवाद हो, जिसने यीशु मसीह के मरे हुए में से जी उठने के द्वारा अपनी बड़ी दया से हमें जीवित आशा के लिए नया जन्म दिया, अर्थात एक अविनाशी और निर्मल और अजर मीरास के लिए जो तुम्हारे लिए स्वर्ग में रखी है, जिनकी रक्षा परमेश्वर की सामर्थ्य से विश्वास के द्वारा उस उद्धार के लिए जो आने वाले समय में प्रकट होने वाली है की जाती है। इस कारण तुम मगन होते हो, यद्यपि अवश्य है कि अभी कुछ दिन के लिए नाना प्रकार की परीक्षाओं के कारण दुख में हो, और यह इसलिए कि तुम्हारा परखा हुआ विश्वास जो आग से ताए हुए नाशवान सोने से भी कहीं अधिक बहुमूल्य है, यीशु मसीह के प्रगट होने पर प्रशंसा और महिमा और आदर का कारण ठहरे। उससे तुम बिन देखे प्रेम रखते हो और अब तो उस पर बिन देखे भी विश्वास करके ऐसे आनंदित और मगन होते हो जो वर्णन से बाहर और महिमा से भरा हुआ है, और अपने विश्वास का प्रतिफल अर्थात आत्माओं का उद्धार प्राप्त करते हो। इसी उद्धार के विषय में उन भविष्यद्वक्ता ने बहुत खोजबीन और जांच पड़ताल की, जिन्होंने उस अनुग्रह के विषय में जो तुम पर होने को था भविष्यवाणी की थी। उन्होंने इस बात की खोज की कि मसीह का आत्मा जो उसमें था और पहले ही से मसीह के दुखों की और उसके बाद होने वाली महिमा की गवाही देता था। वह कौन से और कैसे समय की और संकेत करता था। उन पर यह प्रकट किया गया कि वे अपनी नहीं वरन तुम्हारी सेवा के लिए ये बातें कहा करते थे, जिनका समाचार अब तुम्हें उनके द्वारा मिला, जिन्होंने पवित्र आत्मा के द्वारा जो स्वर्ग से भेजा गया तुम्हें सुसमाचार सुनाया। और इन बातों की स्वर्गीय दूत भी ध्यान से देखने की लालसा रखते हैं। यीशु मसीह की नाम की महिमा हो। आज हम वचन देखते हैं पतरस की किताब से। इस पतरस की किताब को यीशु मसीह का प्रिय प्रेरित ने इस लेटर को लिखा है। ये किसके लिए लिखा गया? उस समय उन जमाना में जो अन्य जाति लोग जो मसीह को विश्वास किया, मसीह बन गया, उसी कारण से रोमन्स लोग उन लोगों को बहुत सताया, बहुत दुख उपद्रव क्लेश में उन लोग जाना पड़ा। इसलिए वो लोगों उस समय कलिसिया, आसिया का कलिसिया, बहुत लोग इधर सारे विश्वासी तितर बितर हो गया। पूरा उन लोगों को बहुत संकट, मुसीबत, उपद्रव, क्लेश वो लोग अनुभव कर रहे थे। तब उस समय पतरस को इस बात सुनने में आ रहा है, तब वो अपने विश्वासियों को और भी विश्वास में प्रभु यीशु में दृढ़ मजबूत करने के लिए, उत्साहित करने के लिए इस लेटर को लिख, लिखा है। हम देखते हैं यहाँ उन लोगों को वो बता रहा है, आप लोग यीशु मसीह से चुने हुए लोग। आज हम सब लोग कौन है? यीशु मसीह से चुने हुए लोग। आज हम देख रहे दुनिया में कितने लोगों को ये धन्य आशा नहीं मिला, लेकिन आज देखिए हमारा सबके लिए मिला। हम सब चुने हुए लोग। किसके लिए चुने हुए लोग? प्रभु यीशु के लिए चुने हुए लोग। उनका द्वारा मिलने वाला आशीष आनंद के लिए हम चुने हुए लोग, स्वर्ग राज्य के लिए हम चुने हुए लोग। आज हम देखिए, हम परमेश्वर का संतान करके हम बोलते हैं, हम परमेश्वर के संतान हैं, हम पवित्र आत्मा को हमने पाया है। ये सब कैसे हुआ है? यीशु मसीह के द्वारा हुआ। परमेश्वर ने हमें चुन लिया है। कितने बड़े बड़े आशीष हमें मिला है। जिस दिन हम उद्धार के वचन को हम सुना, उसी दिन हमारे ऊपर पवित्र आत्मा का छाप लग गया है। अभी हमारे अंदर, हमारे आत्मा में हमने दुख में ऐसे ही एक आशा नहीं था। हमारा जीवन में परमेश्वर रहित थे, महिमा रहित थे, आशा रहित थे, ऐसे ही हम पड़े थे। लेकिन आज हम लोग को जीवित आशा है। आज हमारे लिए एक जीवित आशा है। इतना ही नहीं है, हमारे लिए महिमा का आनंद भी है। आज यही हम इस अध्याय में हम यहाँ पतरस उनका विश्वासियों के लिए इस बातों को बता रहा है। हमारे लिए एक जीवित आशा है मसीह के द्वारा। आज वो जीवित आशा हमारे लिए। आज दुनिया में देखिए लोग आशा रहित रहते, हम भी पहले ऐसे थे, लेकिन जिस दिन हम यीशु मसीह को विश्वास किया, हमारे लिए जीवित आशा है। क्यों? यीशु मसीह मरे हुए में से जी उठ गया। वो मरा, आज भी जिंदा है, आज भी वो जीवित है, हमेशा के लिए वो जीवित है। हालेलुया। आज हमारे लिए उसके ऊपर हम विश्वास किया, इसलिए हमारा आशा, उसके ऊपर हमने भरोसा किया, इस हमारे लिए एक जीवित आशा है। हम देख रहे हैं कोलोसियो एक का पाँच में भी, उस आशा की हुई वस्तुओं के कारण जो तुम्हारे लिए स्वर्ग में रखी हुई है, जिसका वर्णन तुम उस सुसमाचार के सत्य के वचन में सुन चुके हो। स्वर्ग में रखा हुआ है। आज परमेश्वर ने हमारे लिए ऐसे ही मीरास को तैयार किया है करके हम यहाँ पतरस बता रहा है। निर्मल ऐसे ही मीरास हमारे लिए रखा गया है, अविनाशी और निर्मल और अजर मीरास के लिए जो तुम्हारे लिए स्वर्ग में रखी है, जिनकी रक्षा परमेश्वर की सामर्थ्य से विश्वास के द्वारा उस उद्धार के लिए जो आने वाले समय में प्रकट होने वाली है की जाती है। अभी हमारे लिए कितने बड़ी बड़ी आशीष सब कुछ परमेश्वर ने हमारे लिए रखा है। इस विश्वास हमारे लिए है, इस आशा हमारे लिए है। यहाँ इतने बड़े बड़े आशीष है, महिमा है, सब कुछ है।
मीरास है, सब कुछ है, लेकिन ये सब हमारे लिए तैयार किया हुआ है। लेकिन यहाँ भी हम देख रहे हैं दुनिया में, इस दुनिया में हम रहने का समय हम मसीह लोग, मसीह के लोग क्या करना पड़ता है? दुख भी उठाना पड़ता है। क्यों हमको दुख उठाना पड़ता है? हम एक मसीह होने के कारण, एक विश्वासी होने के कारण हमारे लिए दुख भी सहना पड़ता है। परेशानियाँ हमारा जीवन में आता है, दबाव हमारा जीवन में आएगा, लेकिन यहाँ हमारे लिए एक जीवित आशा है। क्लेश उपद्रव में भी हम एक उद्धार के आनंद में हम उसके ऊपर जय पा सकते हैं। यही यहाँ पतरस लिखता है। आपके अंदर वो विश्वास है, वो विश्वास ऐसे ही सोने से भी बहुमूल्य विश्वास है। वो विश्वास को हमको क्या करना है? पकड़ कर रखना है। उस विश्वास को छोड़ने के लिए बहुत उपद्रव आएगा, बहुत क्लेश आएगा, लेकिन हम लोग उसको छोड़ना नहीं है। वो विश्वास परमेश्वर को बहुत प्रसन्न करता है। आज हम देखिए दुनिया में लोग परमेश्वर को, यीशु मसीह को, सुसमाचार को वो लोग विश्वास नहीं कर रहे हैं। वो लोग सोच रहे हैं हम बहुत बलवान हैं, हमारा क्रिया से हम परमेश्वर को खुश कर लेंगे, हम जो बनाते हैं वही परमेश्वर है, हमारा हाथों से जो, जो हम क्रिया करते हैं, जो उसको बनाते हैं, जिसको हम मुकुट पहनाते हैं, वही परमेश्वर है, वही हमें उद्धार करेगा, वही हमारे लिए सब कुछ करेगा। ऐसे ही करके वो लोग आज आनंद उठा रहे, आज आनंद मना रहे। लेकिन आज हमारे लिए एक जीवित आशा है। आज इसको देखकर हम निराश नहीं होना है। पवित्र लोगों का पैर को परमेश्वर संभालता है, जो अपने बल से परमेश्वर को कोई भी प्रबल नहीं कर पाएगा, कोई जय नहीं पाएगा। यीशु मसीह मरा, जी उठ गया, वो मृत्यु के ऊपर जय पाया, मृत्यु का डंग को तोड़ दिया, पाताल का डंग को तोड़ दिया, शैतान का सारा अधिकार को छीन लिया है। आज यीशु जिंदा है। आज वो जिंदा यीशु मसीह के ऊपर आज हमारा आशा है। इसलिए हमारा आशा जीवित आशा है। बस इतना ही नहीं है, हमारे अंदर जिस दिन हमने सुसमाचार का इस सत्य वचन को सुना, उसी दिन हमारा आत्मा में एक उद्धार हो गया है और उद्धार का सोता खुल गया है। अभी हमारे अंदर उस आनंद को कोई भी हमसे छीन नहीं पाएगा।
आज देखिए क्यों हमारे अंदर उस वर्णन नहीं कर पाएगा। हमारे अंदर जो आनंद है, आज दुनिया में लोग आपको ऐसा लग रहा है, बहुत ही लोग आनंद से है, बहुत खुशी से है, लोग अच्छे से लोग पार्टी मनाते हैं, लोग बहुत इसमें जाते हैं उसमें जाते हैं, आज खुशियाँ खुशी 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 लग रहा है, लग रहा है, लेकिन नहीं है, सच नहीं है, वहाँ उसमें है ही नहीं है, लेकिन हमारे लिए है, क्योंकि हम ऐसा लग रहा है देखे हुए चीज़ों को नहीं, हम अनदेखे हुए परमेश्वर को हम विश्वास करते हैं। ये सब नाश हो जाएगा, ये सब अंत हो जाएगा। यहाँ का आनंद, यहाँ का जो भी लोग जो भी ऐसे ऐसे करते हैं, आपका सामने बहुत बड़ा दिखावट करते हैं, आनंद जैसा वो लोग दिखावट करते हैं, लेकिन आनंद हमारे अंदर है। सचमुच में परमेश्वर का आनंद को कौन पाया? हमने पाया। उद्धार का आनंद हमारे अंदर है, वो सोता खुल गया है आज। इसलिए परमेश्वर हमसे यही चाहते हैं, तुम आनंद से रहो, सदा सर्वदा आनंद से रहो करके। पौलुस फिलिप्पियों चार का चार में लिख रहा है। क्यों ऐसा लिख रहा है? क्योंकि वो अपना आत्मा से उस बातों को कह रहा है। शारीरिक विचारों से, शारीरिक बातों में हम सोचने लगेंगे, ये देखे हुए चीज हमें क्या करता है, बहुत हमें निराश कर देता है। क्योंकि आज हमारा सामने ऐसे ही दिख रहा है, ऐसे ही दुष्ट लोग बहुत सामर्थ्य से है, बहुत आनंद से है, हमसे आगे बढ़ रहे हैं, हमसे बलवान जैसा लग रहा है, हम उनके सामने बांधा हुआ है, हम उनके सामने बहुत छोटे से छोटे ऐसे लग रहे, धूल के समान लग रहे, मिट्टी के समान लग रहे, ऐसे हमको लगता है। लेकिन नहीं, हम अनदेखे हुए परमेश्वर को हम विश्वास करते हैं। हमारे अंदर स्वर्गीय आनंद है। यीशु मसीह मरे हुए में से जी उठा, वो ही परमेश्वर आज हमारे अंदर है। हालेलुया। कितने बड़ा महिमा को हमने पाया है। उस आनंद है, महिमा का आनंद करके लिखा है। आज उसको हम देखना है। पौलुस उसको देखा, इसलिए जितने बांधे हुए अवस्था में भी वो बोल रहा है, परमेश्वर में आनंदित रहो, सदा सर्वदा आनंदित रहो करके वो कहता है। आज हम भी उस बातों को कह सकते हैं, लेकिन हम क्या होते हैं, निराश हो जाते हैं। लेकिन आज आपको परमेश्वर ऐसे पतरस का इस पत्रिका के द्वारा में उत्साहित दिला रहा है। आज हमको प्रभु में, प्रभु को ऊपर प्रेम करने वाला, आप ऐसे ही प्रेम करने वाला परमेश्वर को बहुत पसंद है। जो अभी हम देखा नहीं, उसको सामने सामने हम परमेश्वर को नहीं देखा, लेकिन हम विश्वास कर रहे अनदेखे हुए ऐसे विश्वास करने वाला परमेश्वर को बहुत पसंद है। जैसा यीशु मसीह का चेला थोमा ऐसे कहा, मैं तो यीशु मसीह को जी उठ गया करके कैसे मैं भरोसा करूँगा? वो मेरे सामने खड़ा रहेगा आकर, उसका जो भी घाव हुआ है, गिला लगा हुआ है, उसमें मैं अपना उंगली डालकर मैं देखूँगा, फिर मैं विश्वास करूँगा करके, मैं उसको देखकर उसको महसूस करूँगा, तब मैं विश्वास करूँगा करके वहाँ तोमा बता रहा है। तब यीशु ने उनसे क्या कहा? तुम देखते हुए विश्वास करते हो, लेकिन जो बिना देख के मुझे विश्वास करता है वो धन्य है। आज हम धन्य है, आज हम धन्य है। परमेश्वर हमसे बहुत प्रेम करते हैं, हमको बहुत चाहते हैं। इसलिए हमारे अंदर वो जो सोता खोला है, वो आनंद का सोता, उसको कैसे वो सोता आया? उद्धार के द्वारा हमारा आत्मा में वो सोता खुल गया। पवित्र आत्मा के द्वारा आज वो सोता खुल गया। पवित्र आत्मा का छाप आज हमारे ऊपर लगा हुआ है। इसलिए आज देखिए, हम ऐसे ही लगता है दुनिया के नज़र में हम छोटे से छोटे जैसे लगते हैं, दुष्टों के सामने हम ऐसे लगते हैं, लेकिन हमारे लिए कितने बड़ा मीरास रखा हुआ है, स्वर्ग में रखा है, जीवित आशा है, कितने बड़ा महिमा का धन को हमने पाया है। इसलिए हम लोग ये नहीं सोचना केवल आनंद मतलब खाने पीने से है। रोमियो चौदह का सत्रह में पढ़ते ना, परमेश्वर का राज्य वो नहीं है, खाने पीने का नहीं है। वहाँ पवित्र आत्मा के द्वारा वो आनंद है, धार्मिकता के द्वारा वहाँ आनंद है, वही आनंद है आज हमारे अंदर है। उस आनंद को कोई भी हमसे छीनने नहीं पाएगा। यीशु मसीह का आगमन बहुत निकट है, वो शीघ्र आने वाला है। आज जितने लोग घमंड कर रहे, दौड़ रहे, लोग सोच रहे हम वैसे ही परमेश्वर को साथ भी हम अपने बल से उसको ऊपर हम प्रबल हो जाएँगे, जय पाएँगे करके वो लोग बहुत दिखाव करते हैं। लेकिन एक दिन आने वाला है, वो लोग सब चुप हो जाएँगे, तब हम मगन होंगे। आज इसलिए हमारे लिए कितने बड़ा बड़ा वायदा है, आशीष है, इसको हम विश्वास करते हुए आज का जो भी परिस्थिति आप देख रहे हो, आपका सामने ऐसे लग रहा है, उसको आप जय पाइए। दूसरा कुरिन्थियों चार अध्याय में हम देखते हैं सत्रह अठारह में, क्योंकि हमारा बल भर का हल्का सा क्लेश हमारे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण और अनंत महिमा उत्पन्न करता जाता है। और हम तो देखी हुई वस्तुओं को नहीं, परंतु अनदेखी वस्तुओं को देखते रहते हैं, क्योंकि देखी हुई वस्तुओं थोड़े ही दिन की है, परंतु अनदेखी हुई वस्तु सदा बनी रहती है। हम इतने बड़ा आशीष हमारे लिए है। देखिए, ये देखते दे, अभी हम जो भी देख रहे हैं ये सब थोड़े समय के लिए, ये सब नष्ट हो जाएगा। लोग नष्ट होने वाला चीजों पर भरोसा रखते हुए लोग क्या कर रहे हैं? आनंद उठा रहे हैं। लेकिन हम सोच रहे हैं वही सही आनंद है क्या? नहीं, हमारे अंदर, हमारे अंदर जीवित आशा है। यीशु मसीह मरे हुए में से जी उठा, वो अनंत काल तक वो हमेशा के लिए रहने वाला है। इसलिए हमारा आशा जीवित आशा है। आज देखिए, अनदेखी हुई वस्तुओं को हम देखते ही रहते हैं, उसको ही हम देखना है। जो देखे हुए चीजों को हम देखेंगे जरूर हम क्या हो जाएँगे? बहुत निर्बल हो जाएँगे, बहुत निराशा हो जाएँगे, बहुत हम दब जाएँगे। लेकिन आज पवित्र आत्मा हमें इस वचन के द्वारा हमें उत्साहित दिला रहा है। आज हम अनदेखी हुई वस्तुओं को हम देखते ही रहते हैं, वो हमेशा के लिए सदा के लिए बनी रहती है। हालेलुया। सदा के लिए बने रहने वाला अच्छा है, थोड़े समय के लिए रहने वाला अच्छा है। हम क्या चीज़ को लेंगे? कोई भी चीज़ लेने जाते हैं तब हम क्या कैसे देख के लेते हैं? ये लॉन्ग टाइम के आता है क्या, ये थोड़े समय के लिए आता है क्या? ऐसे हम पूछ पूछते हैं ना, कितने बार कितने जगह पर हम कोई भी चीज़ खरीदना चाहते हैं, हम क्या करते हैं? ऐसे लॉन्ग टाइम बोलने से हम तुरंत लेते हैं। ऐसे ये तो थोड़ा ही समय के लिए, क्यों पैसा को वेस्ट करना है, हम ऐसे ही बोलकर उसके ही हम ऐसे ही करते हैं। लेकिन आज हमारा आत्मा में हमारे लिए परमेश्वर कितने बड़ी आनंद दिया है। उस आनंद को कोई भी, उस आशीष को, उस आनंद को हमसे कोई छीन नहीं पाएगा।
उस आनंद को कोई भी हमसे छीन नहीं पाएगा, कोई भी नहीं छीन पाएगा। आज वही वर्णन नहीं कर पाएगा। देखिए आज कितना आनंद, महिमा का आनंद हमारे अंदर रहे। ये सब कैसा मिला? परमेश्वर का अनुग्रह से। वो हमें चुन लिया है, वो हमें चुन लिया है। यीशु मसीह के लहू के द्वारा हमें पवित्र किया, हमें उनका परिवार में लेकर आया।
आज हम भी उस परमेश्वर को विश्वास किया, उस वचन को हमने विश्वास किया, आज हमारे ऊपर भी परमेश्वर का यह आशीष है, यह आनंद है। इसलिए हम इस जो भी चीज़ों को हम देख रहे हैं उसको देखते हुए आज हम बैठना नहीं, अभी हमारा दौड़ को पूरा करना है, क्योंकि यीशु मसीह का आगमन बहुत निकट है, बहुत दूर नहीं है, अभी बहुत निकट आ गया है। इसलिए अभी बहुत उपद्रव भी, क्लेश भी ऐसे लग रहा है, चारों तरफ से ऐसे ही लगर उठने जैसा लग रहा है, पूरा लगर उठ गया ऐसे ही, पूरा इधर प्रॉब्लम, ये समस्या, इधर वो रहा है, इधर हो रहा है। लेकिन ऐसी समस्या को देखकर हमको ऐसे एक डर होता है, लेकिन हमको डरना नहीं। यही यहाँ पतरस बता रहा है, आपके अंदर जो आनंद है वो वर्णन नहीं कर पाएगा, महिमा से भरा हुआ आनंद है। क्यों? वो उद्धार के वचन के द्वारा, सुसमाचार के द्वारा। आज देखिए भविष्यवाणी किया है यीशु मसीह के बारे में, उनका आगमन के बारे में, उनका मृत्यु के बारे में। कितने बड़े भविष्यद्वक्ता लोग पुराना नियम में वो लोग भविष्यवाणी किया, लेकिन आज यीशु मसीह का वो सुसमाचार को हमने सुना, हमने उसका आशीष को पाया, आज वो जीवित आशा को हमने पाया, ये सब हमको मिला है। इसलिए आज हम धन्यवाद करते हुए प्रभु में और भी विश्वास में मजबूत होते हुए हम आगे बढ़ना है, क्योंकि हमारा आत्मा का लंगर यीशु मसीह है, उसको ऊपर हमारा विश्वास है। इसलिए कितने भी लगर उठने दीजिए, कितने भी उपद्रव क्लेश लोग कुछ भी हमको बोलने दीजिए, लेकिन हमको प्रभु को देखते हुए, मसीह को देखते हुए आगे बढ़ना है। क्योंकि हम देख रहे हैं दुनिया में नाश होने वाला मुकुट पाने के लिए लोग कितने अपने आप को कंट्रोल करते हैं, कितने अपने शरीर को मेहनत करते, प्रयास करते हैं। लेकिन आज हम कभी मुरझाने वाला नहीं, कभी नहीं मुरझाने वाला, इतना महिमा का मुकुट को हमने पाने वाला है। इसलिए हमको कैसा रहना चाहिए? हम विश्वास में इस सारे बातों को दूर करते हुए, ये निराश को दूर करते हुए, दुख को दूर करते हुए, आनंद से हमारे अंदर वो उद्धार के आनंद है, उसमें हम मगन होते हुए महिमा का आनंद हमारे अंदर जो हमने पाया है वो वर्णन नहीं कर पाएगा। उस महिमा के आनंद से हम भी आगे बढ़ना है।
हम भी आगे बढ़ना है। जो भी हमें दबाने के लिए, हमें अविश्वास में लेके जाने के लिए, हमारा विश्वास को छीनने के लिए बहुत परेशानियां ऐसे लग रहा है, क्लेश लग रहा है, छोड़ दूं क्या इस विश्वास को, छोड़ दूं। आपका परिवार के अंदर से, आपका रिश्तेदारों के द्वारा, आपका समाज के द्वारा ऐसे आपको उठेगा, लगर उठेगा। क्यों? आपके अंदर सोना से भी बहुमूल्य विश्वास है, आपके अंदर जीवित आशा है, आपके लिए परमेश्वर ऐसे महिमा के आनंद है। उसको छीनने के लिए शैतान बहुत कोशिश करेगा, लेकिन आपके पास क्या-क्या आशीष है आप जान लिया है तो जरूर आप जय पाएंगे। हम आनंद महिमा को हम पाने वाले हैं। ये लोग सब ऐसे नाश होने वाला चीज़ों के ऊपर भरोसा रखते हुए ये लोग दौड़ रहे हैं। इसका जो भी नींव बराबर नहीं है, लेकिन हम चट्टान पर खड़े हैं। यही यहाँ पतरस बता रहा है, हम जीवित चट्टान यीशु मसीह के ऊपर हमारा विश्वास है। इसलिए हमारे लिए चट्टान पर कोई खड़े हो जाइए, कितने भी सब नीचे सब गिरते रहेगा, डूबते रहेगा, सब कुछ ये होगा, लेकिन जो जो चट्टान पर खड़े हैं लोग बहुत आशा के साथ, एक आनंद के साथ खड़े रहेंगे ना, क्योंकि उनको डर नहीं है, क्योंकि वो चट्टान कभी हिलेगा नहीं। आज हमारा अगर चट्टान भी हिल जाएगा, हम जो जिस चट्टान पर खड़े हैं यीशु मसीह का चट्टान पर, वो कभी नहीं हिलेगा, कभी नहीं डूबेगा, क्योंकि वो मरा जी उठ गया, आज भी वो जिंदा है। आज यही यहाँ पतरस उपद्रव क्लेश में जाने वाला विश्वासी लोगों को, कलीसिया को वो दृढ़ मजबूत बना रहा है। पर पवित्र आत्मा का छाप आपके ऊपर है, पवित्र आत्मा का आनंद आपके अंदर है। पवित्र आत्मा के आनंद को हमने पाया है। जो दुनिया देता है वो आनंद नहीं है, पवित्र आत्मा का सामर्थ्य आज हमारे अंदर है। इसलिए अभी भी और भी हम परमेश्वर को प्रेम करते हुए, और भी हम परमेश्वर का वचन को पालन करते हुए, और भी हम परमेश्वर को देखते हुए आगे बढ़ना है, आगे बढ़ना है। और भी जितने लोगों को सुसमाचार को, इस उद्धार के वचन को सुनाना है, हम सुनते रहना, सुनाते रहना है। जो भी उसको सुनने वाला जरूर बहुत बड़ा नष्ट से बच जाएंगे। आज कितने बड़ी जीवित आशा हमारे लिए, महिमा का आनंद हमारे लिए। आइए हम प्रार्थना करेंगे। स्वर्गीय पिता, हम धन्यवाद करते हैं प्रभु, आज का वचन के द्वारा आप हमें प्रभु बात किया, हमसे बात किया। प्रभु आपका आनंद के लिए धन्यवाद, आपका महिमा के लिए धन्यवाद, जीवित आशा के लिए धन्यवाद। प्रभु दुनिया को जो अविश्वासी लोगों को नहीं मिला वो आनंद हमें मिला। जो अविश्वासी लोगों को सोच रहे हम बहुत बड़े ये है वो है करके, लेकिन उससे महान परमेश्वर हमारे अंदर है। महिमा का आशा हमारे अंदर है, जीवित आशा हमारे अंदर है। इसलिए हम नहीं डरेंगे, हम नहीं हिलेंगे, हम दुख में नहीं रहेंगे, हम आनंद से आनंद में रहेंगे, क्योंकि वो आनंद हमारे लिए मिला है। आनंद की सोता हमारे लिए खुल गया है। यीशु मसीह के नाम से मांगती हूँ पिता, आमीन।